ये तस्वीरें किसी वीडियो गेम की नहीं हैं, बल्कि दक्षिणी लेबनान के जंगी मैदान की हैं, जहां इजरायल ने हिजबुल्लाह के ठिकानों को तबाह करने के लिए मोर्चे पर मेरकवा टैंक उतारे थे, मगर ये दांव उल्टा साबित हो गया। एक दो नहीं बल्कि दर्जन भर से ज्यादा टैंकों का लड़ाकों ने खात्मा कर डाला। इजरायल ने लेबनान के अपने जमीनी ऑपरेशन को धार देने के लिए एक के बाद एक मेरकवा टैंकों को भी मैदान में उतारा था, जिसका खामियाजा आखिरकार इजरायली बलों को जल्द ही उठाना पड़ गया। अब हिजबुल्लाह ने इजरायल के सबसे खतरनाक बताए जाने वाले मेरकवा टैंक पर बड़ा खुलासा किया है। जिस मेरकवा टैंक को लेकर इजरायल हमेशा से गुरूर में रहता था, इतराया करता था, इसे टैंक टेक्नोलॉजी का बाप तक करार कर चुका था, वह दक्षिणी लेबनान में हिजबुल्लाह लड़ाकों के सामने आसान सा शिकार बन गया। हिजबुल्लाह समूह ने बताया कि बावन दिनों की जंग में ही इजरायल ने अपने साठ मरकवा टैंकों को खो डाला। इतने कम समय में इतनी बड़ी तादाद में टैंकों का तबाह होना इजरायली डिफेंस के लिए बहुत बुरी खबर है, बहुत बड़ा झटका है। ऐसे में सवाल उठना लाजमी है कि आखिर इजरायल का खूंखार टैंक दक्षिणी लेबनान में कमजोर क्यों साबित हुआ? जिस टैंक की गिनती दुनिया के सबसे घातक टैंकों में होती है, वह हिजबुल्लाह के मामलों में बहुत आसानी से तबाह कैसे हो गया? इससे इजरायल को बहुत बड़ा झटका लगा। ऐसा माना जा रहा है कि जिस मरकवा टैंक को लेकर इजरायल को बेहद नाज था, उसका अब हिजबुल्लाह के लड़ाकों ने तोड़ निकाल लिया है। इससे इजरायली साख को भी बहुत बड़ी चोट पहुंचने का अंदेशा जताया जाने लगा है। मरकवा टैंक को इजरायली फोर्स की रीढ़ तक कहा गया था। gaza के बाद इसे लेबनान में भी उतारकर इजरायल ने बड़ा दांव चला था, लेकिन जल्द ही नेतन्याहू का यह फैसला गलत साबित हुआ। हिजबुल्लाह लड़ाकों ने इजरायली बलों के साथ उसके मेरकवा टैंकों को भी बारूद की सुरंगों से उड़ाना शुरू कर दिया। आखिर मेरकवा टैंक लेबनान में हिजबुल्लाह के सामने बौना क्यों साबित हुआ, ये समझने से पहले इस टैंक की खास बातें जान लेते हैं। मेरकवा टैंक का पांचवा वर्जन इजरायली सेना का सबसे आधुनिक और खतरनाक हथियार है। यह टैंक आधुनिक और तकनीक से लैस है। इसकी ऑपरेशन क्षमता और इसका 360 डिग्री एक्टिव डिफेंस सिस्टम इसे काफी मजबूत और ताकतवर बनाता है। इसमें डे नाइट कैमरे लगे हैं। इजरायली डिफेंस फोर्स का मरकावा टैंक एआई से लैस है। यह हमला करने से पहले दुश्मन की पहचान करता है और उसके बाद उसको तबाह करने में देर नहीं लगाता है। इस टैंक को इस तरह से तैयार किया गया है कि यह खुद अपने आसपास के इलाकों की निगरानी कर लेता है। इन तमाम खूबियों के बावजूद इजरायली टैंक दक्षिणी लेबनान में हिजबुल्लाह के हमलों का शिकार हो रहे हैं। बताया जाता है कि लड़ाके मरकवा टैंकों को निशाना बनाने के लिए आरपीजी का इस्तेमाल करते हैं। ये वो घातक हथियार हैं जो कम दूरी से दागे जाते हैं, लेकिन टैंक कवच को भेद सकते हैं। इन्हें अक्सर घात लगाकर हमला करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हिजबुल्लाह ने इजरायली टैंकों को निशाना बनाने के लिए बेहतर रणनीति तैयार की है। खास तौर से ड्रोन अटैक के जरिए टैंकों पर बमबारी की है। ड्रोन टैंकों के मूवमेंट को बाधित करने के लिए आईडी का इस्तेमाल करते हैं।
बहरहाल, इजरायल और Lebanon के हिजबुल्लाह के बीच सीजफायर लागू हो चुका है, लेकिन दोनों ही पक्ष एक दूसरे पर इसके उल्लंघन के आरोप लगा रहे हैं। दावा है कि 2 दिसंबर को इजरायल ने Lebanon में अपना सबसे बड़ा हवाई हमला किया। इसमें कम से कम 11 लोगों की मौत हो गई। बताया जाता है कि इजरायल ने यह हमले Lebanon से हिजबुल्लाह के मोर्टार दागे जाने के बाद किए हैं। इन हमले के बाद युद्ध विराम के बने रहने को लेकर आशंकाएं उठने लगी हैं।